जैस्री राम तो आधिपुरुष के मेकर्स ने विवादो और बदलाओ के ट्रेंड को कायम रखते हुए आप सोचा कि फुल स्टॉप लगाते हैं इसे और फाइनल ट्रेलर रिलिज कही दिते हैं कितने बार बदलाओ करेंगी कितने बार इसमें बदलाओ उसमें बदलाओ फाइनल ट्रेलर दिखा दिते हैं कि अब समय नजदीक है सोला जुन का एक्जाम की घरिया नजदीक है तो सोला जुन को पता चल जाएगा कि इस फिल्म को लोग कितना पसंद करने वाले हैं इस ट्रेलर करने के साथ मैं आपको बता दू कि इसके मेकर्स ने एक बड़ा फैसल तो ट्रेदर के सुरुवात होती है रावन से भिच्छाम देगी शादू के वेश में आते हैं जानकी के पास अनाज डालते वक्त इनका सैतानी जो दिमागे कार्म करता है और यह अपने हाथ से कुछ ऐसा छोड़ते हैं जिससे सिता मैया जो है पुरी तरह जड़ जैसे बनते है और उन्हें वह इस तरह से उड़ाते हुए कश्ट तरीके से बांध कर ले जा रहे हैं डिस इस वेरी इंसल्टिंग वे ऑफ किट्नेपिंग नोट लाइक डेट की जो रामायन था असली वाला उसमें ऐसे आपहरन नहीं वा था उसमें सीता मैया को इतना कर्ष्ट नहीं जिन दिया गया था उन्हें विमान में उन्ısı यहां यहां पर लिएज रहा हैं और असले में जटायों आते हैं लगने के लिए बचाने के लिए और यहां पर आता है एक बाज विशाल का बाज जिसमें नो फिलिंग इमोशन लेस उसके बाज इतने युद्दिक के दिरिष्टे दिखाए गई है डायलेग बाजी तो ठीक है राम जी की बात है तो अच्छा लग रहा है लेकिन जो एक्सेंस दिखाए गए हैं जहां पर वह कह रहे है कि क्या आप लोग तेयार हो तो वहां पर हनुमान की सिना थ सब उचल कुद रहें बड़े बड़े विशालकाई अरे यह क्या है इतना बड़ा भी नहीं बयाना था आप लोग किस तरह के एक्शन सीन से और जादा ही कुछ भी एफेक्स एक्जाग्रेट कर दिया गया है इस फिल्म में रामायन को तो और हर भारती के अदिपुरुस हर हर भारती के रामायन है तो यह जो आपने कह दिया तो इससे मतलब कि सब बड़ाव नहीं हो जाएगा आपनी जो बड़ाव कि वह लोग मतलब एक्सेप्ट नहीं कर लेंगे प्लस इसमें जब सीता मया को चुराने के लिए आते हैं हनुमान जी तो और उरिजिनल वाले में यहां पर आते हैं विशाल रूप में जैसा कि ट्रेलर में दिखाए गया है तो समझ में आ रहा है कि उन्हें कितना ज्यादा बदलाव कर दिया है और यह बदलाव विल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है मुझे परस्नली लेकिन अब लोगों की मानेता भावना है वेल तो मैं यह कह रहा था कि अब इसके बाद जब ट्रेलर की बात हो गई तो दो मिनेट चौभी सेकेंड के इस ट्रेलर में हम यह देखते हैं कि काफी डार्कनेस है और काफी अजीब तरह के मतलब कुछ ब्राइटनेस नहीं है इसमें ब्राइट तो मुझे कुछ नजर न रखे जाएगी इसके पीछे एक धार्मिक भावना है एक इमोस्टल मार्केटिंग का सहारा है एक स्ट्रेटेजी है क्योंकि मेकर्स चाहते हैं जानते हैं कि जहां पर भी राम कथा सुनाई जाती है वहां पर एक सिट उनके परमभक्त हनवान जी के लिए रखा जाता है तो सब्सक्राइब तोि इसको और उन्होंने एक लेला है और उस्ता जाता है और करता पटेज मेडिया अच्छा काम किया है तो पशरूंक्पि की अपने बचेवालेयों के लिए लिए उसकी नियम यह कर दिया है विल्कुल एक त तरीका है तो आई होग कि आप रिव्यू से समझ के होंगे कि उस रमायंड में और इस आदिप पुरुष में जमीन आस्मान का फर्ख है वो सिंपल एक साधारन तरीके से बताई गई विदाउट एनी बहुत ज़्यादा विएफेक्स का सहारा लिए और यहां पर सिर्फ विएफेक्स और ग्रीन स्क्रिन का सहारा है कुछ अलगी है एक्शन ज्यादा है लगता है या एक्शन जो है हमारी वोसन को टच करेंगे या नहीं यह तो सोलोजू का पता चलेगा उसका म कर दीजिए अगर अच्छे लेगी है शेर कर दीजिए और अगर चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकम को प्रिस कर दीजिए मैं यहां पर आपके लिए हमेसा लेकर आता हूं बॉलीवूट के फैक्ट्स न्यूज रिव्यूस अपडेट्स तो यह सब लेकर आता हूं तो मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ नमस्कार ओम शानती